नमस्कार दोस्तों आती समभावित प्रश्णिस के इंखला जो हम यहापर डिस्कस कर रहे हैं उसके दो पार्ट हम डिस्कस कर चुके हैं और आज हम डिस्कस करने जार हैं इसका तीसरा पार्ट तीसरे पार्ट में भी 30 कुष्टिन होगे सुपर थार्टी स्रीज ये चल रही है एक्जाम की दिर्श से बहुत ही इंपोर्टेंट है आप लोग अच्छा रिस्पॉंस कर रहे हैं जो मैं प्रशन पूछता हूँ उसका जवाब दे रहे हैं अच्छा लगता है मुझे अगर आप ऐसा करते हैं ऐसे ही आप करते रहे हैं क्योंकि आप इतना कर देते हैं तो मेरे लिए बहुत ही एनर्जेटिक हो जाता है जब आप कमेंट करते हैं आप लाइक करते हैं आप इसको सेर करते हैं तो मेरे लिए बहुत ही एनर्जेटिक होता है मुझे बहुत ही ज़्यादा उर्जा मिलती है और मैं काम कर पाता हूँ मैं उमपांडे आपका गाइड आपका दोस्त चलिए सुरू करते हैं और इसका पहला प्रस्न है लेकिन टोटल स्रीज का 61 नंबर कुश्चन देखते हैं 61 to 90 नंबर कुश्चन यहां पर हम देखेंगे 30 प्रस्नों का यह discussion होगा और important प्रस्न है यकीन मानिए आपको यहां से प्रस्न मिलेंगे 61 नंबर प्रस्न है हाल में मुख्मंद्री योगी आदिद्यान ने 1.100.2018 का सुबारम किस जिले में किया तो यह इन्होंने सुबारम किया है 12 बंकी में 12 बंकी में इन्होंने सुबारम किया 1.100 का 2018 की बात यह हो रही है तो यूपी का करेंट जो लोग बार बार कहे रहे हैं यहां पर जो भी UP का कोई current बहुत जादा नहीं होता है। तो जो UP का current है वो भी हम इस current फेर में साथ साथ में करते चल रहे हैं, ध्यान देखे करते चल रहे हैं। तो आप लोग परिशान नहों इसको देखें। निम्निकित में से सत्ते कथन आपको बताने हैं। पांच जुलाई 2018 को भारती अंतरिच अनुसंदान संस्थान यानि इसरो अंतरिच यात्री प्रणाली का इसने सफलता पूर्वा परिछण किया। ये बचाव परिचण के निस्पल होने की इस्तिति में परिचण यान से सुरच्छित दूरी पर ले जाने की एक परिचणाली है। और इसरो ने स्रीक हरिकोटा इस्तित शतीस धावन अंतरिच केंट से बचाव परिचणाली का परिचण किया। जो लोग टेस्ट देना चाहते हैं वो टेस्ट के दौर पर करें वीडियो को पास करें और उसके बाद में देखें। तो ये तीनों के तीनों स्टेट्मेंट सही है। पहला दूसरा तीसरा ये सारे स्टेट्मेंट सही है। और यह बहुत ही महत्पूर है कि अगर कुछ परिच्छ पणाली निस्फल होती है तो यह परिच्छन यान को सुरच्चित दूरी पल ले जाता है और सी हरकोटा से होता है यह तो आपको पता ही होगा ठीके ना तो यह तीनों को तीनों सही है डी ऑप्शन इस खरेक्ट पिसी ईके नए अध्यक्छा निंट किये गये तो नए अध्यक्षा नीगह निए विशेख पतेल है विश्वास प्येज को पीची आई का यानिकि भारती भुखतान परिश्चत का निया अध्यक्ष बनाया गया है च्वठैश शाठों प्रस्न है हाली में किसने तो ग्रीज पिल लई को railway board के नए सदस की रूप में सामिल किया गया, कभी-कभी ऐसे प्रशन पूछ लिया जाते हैं, बहुत important यह नहीं है, लेकिन ऐसा आप जानते रहेंगे, तो जब खथिन प्रशन कभी बनाया जाएगा, या थोड़ा सा अलग तो आपका हो जाएगा, 65 प्रशन है, यह देखिए, 64 दो बार हो गया है, यानि कि आप एक कुश्चन का और इजाफा हो गया, कोई बात नहीं, कम नहीं होना चाहिए, बस्त, के इन सरकार ने हाल में मॉब लिंचिंग को नियांतित करने के लिए, किसकी अधेक्स्ता में एक उच्छ अस्तरिये शमीत का गठन किया, तो यह जो समीतिका इन्होंने गठन किया है, वो ग्रह सच्यू के, ग्रह सच्यू के अधेक्स्ता में समीत का गठन किया है, तो यह important है, D, option इसका correct है, आप भी जब ग्रह सच्यू बन जाएगा, तो आईसी समीतियों की अधेक्ता करने हैंगा, मौका आपको म कहा है, यह भी important है, तो यह हिमाचल प्रदेश में है, कि इस नदी पर है, तो यह चिनाम नदी पर है, यह तो question इसमें तयार हो गया आपकी, निम्लिकित में से कौन सा कथन सत्य है, बताना है, परसित्त मनोचिकित्सक, प्रोफेशर, एन, एन, विक का निधन हो गया, उन्हे से, एन, विक का छेत्र कौन सा है, तो यह मनोचिकित्सक थे, ऐसे प्रशन पुछे आते हैं, मनोचिकित्सक, खगोल, वेद, ऐसे ही आपसे बिजनेसमैन भी कोई देदेगा, या आपसे कोई गायक देदेगा, या निर्तांगना, या निर्तक देदेगा, निर्तक देदेग ठीक है ना अगला प्रश्ण है 68 लाडली लच्मी वाली का प्रुसाहन योजना कहा जारी है तो ये योजना जो है वो मद्द प्रदेश में जारी है मद्द प्रदेश में ये योजना चल रही है अभी इस बीज में इसमें सरकार ने कुछ और परिवरतन करके इसका जायरा और बढ़ाने की कोशिस की है इसलिए चर्चा में थी और रिटेल जानने की जरुरत नहीं है मद्द प्रदेश में है इतना आप जानिए बस बहुत है पूना और हैदराबाद नगर निगम दौरा जारी किये जा चुके है यहां पर देखे फोड़ा से कुश्चन ऐसा होना चाहिए कि अमरित यूजना के बांड पूना और हैदराबाद नगर निगम दौरा जारी किये जा चुके है हाल में तीसरा नगर निगम कौन बना अमरित यूजना के लिए बांड जारी करने वाला यानि अम्रित योजना के लिए बांड जारी करने वाला तीसरा नगर्णिगम तो ये नगर्णिगम है इन्दूर नगर्णिगम इसके पहले पुणा और मैंने आपको बताया हैदराबाद ये दो नगर्णिगम जारी कर चुके हैं और तीसरा आपका हो गया इन दोर तो ये तीनों आप जान लीजे बहुत इंपोर्टेट है अगला प्रशन है हाली में किसे वर्स 2018 के प्रतिष्ठित विष्ट्व खाद पुरुसकार प्रदान किये जाने की घोशना की गई तो ये डाक्टर लॉरेंस हैडाट और डेविड नावैरो ये दो लोगों को बिष्ट्व खाद पुरुसकार 2018 जरा बताईएगा कि ये पुरुसकार कौन देता है किसके द्वारा प्रदान किया जाता है कमेंट बाक्स में इसको अवस्य बताईएगा पूछा गया है ये प्रशना 71 नमबर कुश्चन है जून 2018 के मद्य ASEAN Infrastructure Investment Bank AIIB की तीसरी वारसिक बैठक कहां आयोजित की गई तो इसका आयोजन मुंबई में किया गया भारत में हुआ और भारत में कहां किया गया मुंबई में तो ये बीजिंग बैका ये सब कन्फ्यूज मत हो येगा जून 2018 की बैठक की बात हो रही है ऐसे याद रखिया क्योंकि कई बार कई बैठकों में कन्फ्यूजन हो जाता है 72 नमबर कुश्चन है तीन से साथ जन्वरी 2019 के मद्य 106 में भारतिय विज्ञान कांग्रेश 2019 का आयोजन कहां किया जाएगा तो ये जो आयोजन है ये लवली प्रोफेशनल में किया जाएगा इंपोर्टेंट है बहुत ही इंपोर्टेंट है ये बार बार पूछा जाता है तो ये लवली प्रोफेशनल इंवस्टी में किया जाएगा अच्छा किस स्टेट में और किस जगह पे ये लवली प्रोफेशनल इंवस्टी क्या बताएंगे मैं आसा करता ह था इसी के बहाने में बताया दे रहा हूँ कि मैं फाल्तू effort से बचना चाहता हूँ और आपको भी ज़्यादा उलजना ना पड़े इस दिए अब मैं चाहता हूँ वो जो पहले मैंने discussion किया था वो वहाँ तक का विल्कुल update था डेट सो question वो भी discussion हुए थे description box में link मिल जाएगा और description box में जाके उसको कर दीजेगा मैं community post पे भी उसको share कर दूँगा तयार कर डाली यह बहुत important question है इस तरह से जब पाचार-पांसो question आप देख लेंगे तो यह सारे मिलके आपके लगभग question सही करा देंगे तो उसको देख लीजेगा 73 नमबर प्रशन है निमनिखित में से सत्य आपको बताना है अब तटिये पवन उर्जा के लिए राष्टिये लच्च गोसित किये गए इसके अनुसार वर्स 2030 तक 30 गीगावाइट दीरकारिक लच्च गोसित किया गया है और भारत में पवन उर्जा उत्पादन में तमिलनाडू सीर सस्थान पे है यह दूसरा statement है दोनों में से सत्य कौन सा है तो पहला भी सही है और दूसरा भी सही है ठीक है ना तमिलनाडू के बाद में किसका अस्थान आता है गुजरात का और गुजरात के बाद में किसका अस्थान आता है महराष्ट का तो यह सी ओप्सन इस करेक्ट ओप्सन पहला दूसरा दोनों शही है 30 गीगावाट का लच्च जो रखा गया है 2030 तक पवन उर्जा के छेतर में इसको याद रखिएगा ठीक है ना सौर उर्जा नहीं है यह सौर उर्जा का लच्च अलग है इसके भी प्रशन में डिसकस कर चुके है पवन उर्जा के में यहां बार बर बता रहा हूँ 2030 तक 30 गीगावाट का लच्च है प्रशन पूछा जाता है और सबसे ज़्यादा तमिलाडू में है उत्पादन हाली में अमेरिकी सीनेट ने किस देश के साथ रच्चा संबंदों को विस्तार देने संबंदी राष्टिये रच्चा अधी करण विधयक 2019 को पारित किया तो यह किया है भारत के साथ अमेरिका ने यह रच्चा संबंदों को विस्तार देने के लिए किया है 75 प्रश्ण है निमनिकित में से सत्यक अथन आपको बताना है जून 2018 में भारत का पहला आपदा जोखिम सुचकांग जारी किया गया जिसके अमसार महराष्ट को सरबादिक भेद राज और महराष्ट के बाद पस्चि मंगाल को दूसरा और उतर प्रदेश को तीसरा और मद्द प्रदेश को चौथा भेद राज बताया गया यह सुचकांग आपदा जोखिम ड्यूनी करन पर सेंडाई फेमवर्क इसको सेंडाई ऐसे अंगरेजिय में लिखा जाता है सेंडाई फेमवर्क जिसे हीउगो फेमवर्क पहले कहा जाता था अब उसने इसका स्थान ले लिया है सेंडाई फेमवर्क बदब सेंडाई फेमवर्क ने हीउगो फेमवर्क का स्थान लिया ऐसे कहा जाता था यह गलत हो जाएगा पहले Hugo framework था अब Sendai framework है कि प्रतिभारत की प्रतिपद्धता के प्रतिकूल है इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सत्य है और ये विकल्प इधर दिये हुए है ठीक है ना तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पहला सही है फिलकुल और दूसरा भी सही है महराष्ट सबसे भेद राजजी है आपदा जोखिंग के मामले में अनि सबसे ज़्यादा यहाँ पर आपदाएं आती है तो पहला दूसरा statement सही है इसका दूसरा statement का आगे का हिस्सा भी सही है उतर प्रदेश तीसरा अस्थान ःतर प्रदेश का और यी जो तीसरा statement ही ये गलर है इसके प्रतिकूल नहीं है इसके क्या है अनुशार है है इसके अनकूल है ठीक है न? संड़ाई प्रेमओर के अनकूल है तो इसका उतर रजाएगा एक और दो तो देखें किस option में है तो यह यहाँ पर है B option में तो B option is correct option 76 number question है सत्य बताना है राष्टिय सैच्छिक अनुसंधान और परसिच्छन परस्यद N.C.E.R.D. जिसकी किताबे आप पढ़ते हैं पर्थम बार राष्टिय योग ओलंपियाट का आयोजन कर रही है यहाँ पर जो है इनमें से दूसरा तो सही है लेकिन पहला गलत है यह पहली बार नहीं कर रही है यह तीसरी बार कर रही है जब ऐसे पहली बार केवल इस तरह के स्टेटमेंट होते हैं तो वहाँ पे गलत होने की संभावना होती है तो इसको ध्यान से आप पढ़े तो इसमें केवल एंसर हो जाएगा B B option is correct option केवल 2 सही है 77 नमबर प्रश्ण है राष्टिय स्वास्थ मिशन NHM की 11 सामाने समिच्छा मिशन रिपोर्ट जारी की गई इस रिपोर्ट के अमसार देश में वर्स 2013 में मात्रिम वितुदर यानि MMR में रिकार्ड वाइस परिसद की गमी दर्ज की गई और बरतमान में ये 166 जो 2011 से 13 के बीच में 166 थी 2013 से 16 में ये घटकर 130 हो गई दोनों की दोनों स्टेट्मेंट यहां पर सही है और उत्तर हो जाएगा सी बहुत इंपोर्टेंट है आप से MMR वैसे भी पूछ लिया जाता है इस समय कितना है? 130 जो 13 से 16 में घटकरी हो गई 130 और 22 प्रसत की कमी बहुत बड़ी बात है और अच्छी उपलब दिये 78 प्रस्ण है निम्निकित में से सत्य आपको बताना है 23 में यूरूपिये संग फिल्म महोचो 2018 का सुबारम नई दिल्ली में हुआ इस फिल्म महोचो की उदगाटन फिल्म सुलोवाकिया की लिटल हारवर रही दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है 23 में यूरूपिये संग फिल्म होचो का सुबारम नई दिल्ली में हुआ और ये लेटर हारवर भी याद रखेगा और दोनों सही है 79 नमबर जो कुश्चन है हाल में केंद्रिये मंत्रि मंदल ने उत्तरपूर्वी परिशद नार्थ इस्टन काउंसिल NEC के पुनरगठन को मंजूरी दी नई वेवस्था के अंतरगत कौन उत्तरपूर्वी परिशद के पदेन अध्यक्ष होंगे तो ये होंगे केंद्रिये ग्रह मंत्री राजनात सिंग इस समय ग्रह मंत्री हैं तो वही हो जाएंगे इसके पदेन अध्यक्ष अस्टी नमबर प्रशन 29 मई से 2 जून 2018 के मद्ध प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इंडोनेसिया, मलेसिया और सिंगापूर की आत्रा पर रहे मलेसिया के नौ निर्वाचित प्रधान मंत्री का नाम वहाँ पे नए प्रधान मंत्री कौन है यह आपको बताना है तो यह है डाक्टर महाथिर मुहम्मद डाक्टर महाथिर मुहम्मद मलेसिया के नौ निर्वाचित प्रधान मंत्री है 81 नमबर प्रशन है जून 2018 को यहाँ पर नहीं, जून 2018 में केंदर सरकार ने किन राज्यों के मद्द जल विवाद को निप्टाने हैं, तो कावेरी जल प्रबंधन प्राधिकरण का गठन किया, तो यह जो कावेरी जल विवाद है, इसमें जो राज्य हैं उन्हें के नाम आपको बताने हैं, तो इसमें एक तो तमिलनाडू, दूसरा करनाटक केरल, टीके के पुद्धू, पुद्धू चेरी पी, टीके के पी, याद रखे फार्मूला, बी ओप्शन इस करेक्ट ओप्शन, कुश्चन नमबर 83, हाली में किस क्रेडिट रेटिंग एजनसी ने बैंक आप बढ़ोदा, ब यह कटेगरी है, उस पर रखा, तो यह रखा है फिच ने, फिच ने इसकी जो रेटिंग की, उसमें इसको रेटिंग वाज नेगेटिव पे रखा है, गोटाले हुए, यही कारण है इसका, निमनिखित में से सत्यकतन की पहचान करें, 30 सितंबर 2018 को, WTO, World Bank और IMF की संयूग रिपोर्ट, Re-Invigrating Trend and Inclusive Growth जारी की गई, यह तीन संस्थान याद रखिएगा, WTO, World Bank और IMF, और इसा ही स्टेट्मेंट है, मैं इहीं बता देना चाहता हूँ, इसने जारी की, भारत इस रिपोर्ट में उदाहरन, भारत का प्रस्तुत किया गया, इस रिपोर्ट में भारत क उदाहरन प्रस्तुत करते हुए कहा गया, कि सेवा छेतर में खुले पन में ब्रधी होती है, सेवा छेतर में खुले पन से ब्रधी होती है, अगर खुला पन होगा, तो सेवा छेतर में ब्रधी होगी, यह बात कहा जा रहा है, यह बात कही जा रही है, तो यह दोनों के दोन रेंट है कई बार प्रशनी पूछा गया है पांसो चौदा दसमनो चार बिलियन डालर यह था पांसो चौदा दसमनो अंकटाड ने वर्श 2015 में भारत की जीडीपी ब्रधीदर कितने प्रत्सात अन्मानित की है तो अंकटाड की हिसाब से अगर आप उन्सकी इंसार पूछा जाए तो यह साथ प्रत्सात इसने कहा है कि यह 2015 यह गरवड हो गया है 2018 की बात होगी ठीक है ना तो यह याद रखेग का तो वहां से अगर मैं मटेरियर लेता हूँ तो वहां अगर गलत होता है तो हो जाता है तो यह 2018 की बात हो रही है साथ प्रत्सात 87 निम्दिकित में से सत्यकथन की पहचान कीज़े सितंबर 2018 में ADB द्वारा भारत के लिए देश भागिदारी फ्रेमवर्क पस्तावित किया गया इस फ्रेमवर्क से भारत को अंतराष्टिय पुनरिम्राण विकास बैंग IVRD IFC यानि अंतराष्टिय वितनिगम और भौप नहीं वर्ड वायंग के द्वारा ऐसा किया गया है और दूसरा ये सही है IVRD IFC और मेगा से 25 से 30 बिलियन डालर का वित्य समर्थन प्राप्त होगा और इसका सही उतर हो जाएगा केवल 2 B option is correct option 87 का 88 नमबर कुश्चन है हाल में 9 विकास बैंक NDB इसने मद्ध प्रदेश में बुनियादी राचा परियोजना के लिए कितनी रासी का कर्ज मनजूर किया तो ये 52 असमलो 5 करोन डालर का कर्ज इसने मनजूर किया है मद्ध प्रदेश में बुनियादी राजा प्रदान की गई तो ये प्रदान की गई है 11 सितंबर को प्रदान की गए 11 सितंबर को प्रदान की गए 11 सितंबर 2018 को ठीक है ना तो योगी आदित तिनात की ये मतलब पर इन्होंने संसोधन किया है उनकी फोटो के साथ आप ये नेट पे सर्च करेंगे मिल जाएगी 11 और अंतिम प्रश्ण है इस एपिसोड का 90 नंबर कुश्चन निम्डिकित में से सत्यकथन की पहचान करें WPP और कंतार मिलवर्ड ब्राउस ब्राण्ड द्वारा जारी किये गए ब्राण्ड इंडिया टाफ 75 के 75 कम्पनियों की सूची में अपसे प्रशन ऐसे भी पुछा जा सकता है कि सबसे मूलवान भारत का कौन सा है तो यह बताएंगे तो यह पहला स्टेटमेंट सही है बैंक को पहली बार देश का सबसे मूलवान भ्राण्ड गुसित किया गया है और तीसरा स्टेटमेंट है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह पहली बार नहीं किया गया लगातार पाचवी बार लगातार पाचवी बार से कि यह सबसे मूलवान भ्राण्ड है और यह तीसरा स्टेटमेंट सही है दूसरे अस्थान पर LIC है और फिर TCS है तो दूसरा गलत हो जाएगा एक तीन सही हो जाएंगे इसके सी ऑप्शन इस करेक्ट ऑप्शन अच्छे इसको पढ़ते रहिए और मैं आपको जो पिछले करेंट अफेर की लिंक देने वाला उसको भी जरूर देख लीजिए गा पिछले एपिसोड में मैंने एक कुश्चन डिसकस किया था 60 नंबर कुश्चन तो उसमें मैंने ऐसे कहा कि जून 2018 में तो मैंने का कुश्चन नंबर 60 जून 2018 ऐसे मैंने बोला कुश्चन नंबर 60 फिर आगे में कांटी किया जून 2018 तो कई लोगों को लगा कि 60 जून में बोल गया हूं अरे महोदे इतना तो मुझे भी बता है महोदे महोदे जिनकों भी लगा कि 60 जून नहीं हो सकता एक टिस तक का ही महीना होता है आप लोग इन सब फालतु चीजों पर ध्यान मत दिया किजिए आपके पढ़ाई पर ध्यान दिया किजिए कुश्चन नंबर 60 फिर ऐसे आगे देख लीजिएगा मैं उसके लिक सेर कर दूँगा थाइंक्यू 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 बेर